नमस्कार स्वगत्यापका हमारे अशार्यागिंद्र विशाच शियनल पर 11 शितंबर पित्रपक्ष पहला रव्यार शूर को जल देने वाले लोटे में डाल दें ये एक चीज जन्मों जन्मों का पित्रदोस हो जाएगा खत्म मिलेगी सभी कश्टों और संक्टों से मुक्ती पित्रदेव हो जाएगे प्रसन दोस्तों पित्रपक्ष चल रहा है और आज पित्रपक्ष का पहला रव्यार है शूर्देव को अगर जल देने वाले लोटे में डाल दे ये एक चीज तो आपके उपर और आपके पूरे परिवार के उपर पित्रदेवों का आशिरवात बना रहेगा दोस्तों पित्रपक्ष के दोरान पित्रों की आत्मा की शांति के लिए स्त्राध तरपन और पिन्यदान अवश्य ही करना चाहिए पित्रों के निमित कुछ स्रद्धा से अरफित करना ही स्राध कहलाता है जो परजन अपने पूरजों के लिए स्राध कर्म के दौरान कुछ भी अरफित नहीं करते उनका स्राध यनि उनके जो पित्रदेव होते हैं उनकी मुक्ती नहीं होती और अगर अपने पित्रों के निम प्रदान करते हैं दोस्तों पित्रपक्ष भाद्रपद पुडिमा की तिथी से लेकर और अश्नी माश की अमश्या तिथी तक यानि की कुल 16 दिन तक रहता है इन दिनों में आप अपने पित्रों को प्रसंद करने के लिए एक लोटा जल जरूर आप शूर देव को नित दिया करें और अगर रविवार का दिन हो तो सोने पे सुहागा क्योंकि रविवार के दिन शूर देव को जल देने से पित्र देव सदय परसंद हो जाते हैं और सूर भगवान की भी कृपा बरश्दी है दोस्तों शूर को सर्वती साक्षी भूतम कहा गया है सब कुछ देखने औ और सुनने वाले देव सूर जो प्रतच देव हैं उनको अगर पित्र पक्ष के दवरान रविवार के दिन उनकी पूजा करें सूर देव की उन्हें जल अरपित करें तो सूर देव का आशिरवात तो प्राप्त होता ही शाती साथ आपके जो पित्र देव होते हैं उनका भी पिशेश नियम और जो इनके नियम होते हैं, उनका पालन भी करें, शूर को पिता का कारक और आत्मा का कारक और मान समान का कारक माना गया है, शाती साथ पित्र पक्ष्य दौरान पित्रों का निवास भी माना गया है, शुक सम्रिद्धी देने वाले शूर देव, अगर इन्ह पित्र पक्ष दौरान शही तरीके से आप रवियार के दिन शूर को जल दें, तो कुंडली के जो पित्र दोस होते हैं, वो सारे दोस समाप्त हो जाते हैं, शूर का दिन रवियार के दिन है, रवियार के दिन अगर शूर देव को रवियार के दिन अगर कुछ विशेश वस्त तो आपके जीवन के जो पित्र देव से संबंदित करश्ट हैं वो कम हो जाते हैं। सबसे पहले तो जान लें कि पित्र पक्ष में रविवार के दिन शूर देखो जब आप जल अरपित करें तो तांबे का लोटे का ही योज करें। या फिर आप चाहें तो पितल का लोटा लेकिन प्लास्टिक और कांच के वरतन का भोल कर भी इस्तवान ना करें। इस बात का विशेश रूप से ध्यान रखें। शूर को जब आप जल अरपित कीजेगा तो उसके विशेश प्रयोग होते हैं, विशेश तरीके होते हैं। आज पित्र पक्ष का दोसरा दिन है और पहला रविवार है और जिनकी तिथी आज है वो अपने पित्रों के निवित स्राध तरपन करेंगे। किशी पवित्र तीर्थ नदी में शरोबर में इश्णान करें, ये फिर अगर नहीं कर सकते, तो फिर घर में ही गंगा जल डाल कर और थोड़ सा काला तिल डाल कर जरूर इश्णान करें। फिर आप क्या करें। कि आप खड़े होकर सुध जल ले लें, शुध जल आप एक पूर्व दिशा की और सूर की तरप आप अपना मुख करके और पित्रों का इश्मरन करते हुए शूरदेव को आप एक लोटा जल दें और इस एक लोटे जल में आप काला तिल जरूर डाल लें। रविवार की दिन करने वाला ये बहुत ही आसान और असर कारक उपाए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। इससे आप ध्यान से सुनिये क्योंकि अगर रविवार की दिन आप यह उपाए करते हैं तो निश्चिति आपके उपर सूर देख की कृपा शाता साथ साथ पित्र दे दोस है यह फिर आपको लगता है कि जोसे पित्र देवों के कृपा आपके घर परिवार में नहीं बन रही या फिर आपके जीवन में नोकरी बेपसाय नहीं चल रहे हैं बैवाहिक जीवन अच्छा नहीं है तो आपको यह उपाए जरूर करें पित्र दोस से भी छुटकार धारन करें और फिर आप बीना सिले हुए कपड़े पहन ले और साथी साथ आप क्या करें कि आप स्वक्ष यनि की पानी ले ले एक लोटे में लेकिन इस दिन जिन्स का पैंट बिल्कुल ना पहने इस दिन धोती कूरता ही पहने फिर आप यनि की एक लोटा जल लेकर इस ए पुरण देव की तरफ दे कर आप शूर देव को जल दे और जिस जल जिस स्थान पर आप डagger रहे हैं उस स्थान पर पूरा जल डालने के बाद फिर आप की लोटे में जो थोड़ा सा काला तिल रह गया है उसे निकाल कर हाथों से उसी स्थान पर डाल दे जहां पर आपने शूर देव को जल दिया है दोस्तो रवियार के दिन शूर देव की पूजा करने से पितर पक्षिय दोरान जो आपकी पितर देव होते हैं काफी परसंद होते हैं अपना पूर्ण आसिरवाद देते हैं जनमों जनमों के कष्टों को मिटा देते हैं दोस्तो रवियार के दिन है और पितर पक्षिय का इसमें समझ चल रहा है तो सूर्दे को जल देते समें जल वाले लोटे में आप साथ लाल मिर्च भी डाल कर देदें तो आपके घर में अगर कलए कले से फिर किशी के तंत्र के कोई तंत्रमंद्र की वाधाएं करा रखा है। यह फिर आपको लगता है कि जिसे अन्यक प्रकार के कश्ट किशी ने जादू नजर टोना टोटका लगा रखा है। तो सात लालमिर्च के दाने डाल कर आप एक लोटा जल सूर्धे को दे दें, तो घर से ग्रह पीडा और साथी सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी दोस्तों सूरदे को जल देते समय आप तिल जरूर डाले कुछ डाले या न डाले लेकिन काला तिल जरूर डाल के दे इससे सूरदे को कृपा बरसेगी साथी पित्र देबों की भी कृपा प्राप्त होगी दोस्तों रवियार के दिन सूर को जल देते समय एक छुटकी हल्दी भी आप डाल कर जरूर दे दे इससे सूरदे की कृपा बरसेगी घर से पीडाएं जो आपको कश्ट और दुख तकलीफ है वो भी दूर हो जाएगी सूरदे को अगर आप पित्र पक्ष के दवरान रवियार के दिन मीठा जल देते हैं तो आपको जीवन में रक्त समद्धि शमश्याएं खत्म हो जाती है दोश्तों सूरदे को जल देते समय लाल पुषप जरूर आप डाल कर पित्र पक्ष के दवरण जरूर सूरदे को जल दे एक लोटा यानि कि आप लाल पुष पर डाल लें, पांच लाल पुष पर ग्यारा लाल पुष पर डाल लें, थोड़े से उसमें आप चाहें तो काले तिल भी डाल लें, काले तिल तो जरूर डालें, कुछ डाले या ना डालें, लेकिन काले तिल डाल कर जरूर दें, तो पि कित्रों को भी परसंद करें सूर देव को भी परसंद करें कमेंट में लिखएगा जैसूर देव साथ बीडियू को लाइक करिए जाधा जिद्व सेर करेंए चलुंGU के सब्सक्राइब करिएगा जय सूर देव